36 गड़ के बलरामपुर जिले में 10 वर्षी अब रिजेश पाल की हत्या की गुथी सुलज गई है बच्चे को फिरौती के लालच में गाव के ही एक व्यक्ति और एक नाबालिग ने किड्नैप किया था लेकिन पुलीस के दबाव में आने पर उन्होंने उसकी हत्या कर दी बच्चे का शव 6 अक्टूबर को मोरन नदी के किनारे मिला SP वैभव बैंकर ने मामले का खुलासा किया और आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया कुछ संदिक्दों को हम लोगों ने पूश्टाच करके और फिर पूरा एनालिसिस करके राउंड अप किया था जिसमें एक व्यक्ति जो है वो थोड़ा संदिक्द हमें पाया गया था उनके द्वारा बेला फुसला कर उस जगे पे ले गया था जहां पर जो है मतलब लास जो है वो पाई गई है और वहां पर फिरोती मांगने के उद्देश्य से उसको जबरण जंगल के अंदर ले जाया गया था जहां पर बच्चे के द्वारा प्रतिरोध करने पर जो आरोपी है उसके द्वारा बच्चे का गला दबा कर उसकी हत्या करने का प्रयास किया गया था बच्चा जो है उस वक्त उसकी जान नहीं गई थी तो उसका शर्ट जो है उससे फंदा बना कर बच्चे का गला बहरेमी से दबा कर उन्होंने बच्चे को मौत के घाट उदारा था